Welcome to FRONTAGE International Education System, where satisfaction exceeds expectation. अंग्रेजी शिक्षा के क्षेत्र में एक अनोखा पहल। आज का हमारा टॉपिक है देयर इज नथिंग बट और देयर वाज नथिंग बट और there will be nothing but. तो आइए जानते हैं ये तीनों रूल्स को। वीडियो के अंत में डाउट क्लियर फैक्ट है, उसे अवश्य देखें। वीडियो को स्किप मत करें, अंत तक बने रहें। Use of there is nothing but, पहचान, संज्ञा प्लस ही प्लस संज्ञा प्लस है, structure, there plus is plus nothing plus but plus noun plus R W. तो आइए देखते हैं इससे जुड़े एग्जाम्पल्स को। काउंटेबल नाउन को प्लुरल फॉर्म्स का यूज करें, जैसे जिसे आप गिन सकते हैं उसका प्लुरल फॉर्म्स को यूज करें। तो आइए एग्जाम्पल्स को देखते हैं। यहाँ पानी ही पानी है, there is nothing but water here. यहाँ फूल ही फूल है, there is nothing but flowers here. आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां हैं, there is nothing but happiness in your life. मेरे जिंदगी में तनाव ही तनाव है, there is nothing but tension in my life. Rajasthan में ऊँट ही ऊँट है, there is nothing but camels in Rajasthan. वहाँ किताब ही किताब है, there is nothing but books there. इस तरह के सेंटेंस को आप अपने अनुसार यूज करें। तो चलिए देखते हैं आगे। Use of there was nothing but, उसमें ही जो था थे थी लगा देने पे वाज का यूज। जैसे यहाँ पानी ही पानी था, there was nothing but water here. यहाँ फूल ही फूल था, there was nothing but flowers here. आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां थी, there was nothing but happiness in your life. आप पूरे सेंटेंस को देख लें। तो चलिए देखते हैं आगे। रहेगा रहेगी, रहने पे यानी यहाँ पानी ही पानी रहेगा, there will be nothing but water here. यहाँ फूल ही फूल रहेगा, there will be nothing but flowers here. आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां रहेंगी, there will be nothing but happiness in your life. पूरे सेंटेंस को आप देख लें। तो आइए देखते हैं डाउट क्लियर फैक्ट्स को। आपके मन में होगा कि नथिंग का मतलब तो कुछ नहीं होता है, तो आखिर इसमें नथिंग का यूज, यहाँ पानी ही पानी में नथिंग का यूज कैसे होगा? तो आइए देखते हैं। देयर, देयर का हिंदी कुछ भी नहीं होगा, इंट्रोडक्टरी है यानी सब्जेक्ट के रूप में यूज होगा। इज का हिंदी है होता है, नथिंग का हिंदी कुछ नहीं होता है, बट का हिंदी लेकिन होता है, वाटर का पानी, हेयर का यहाँ है कुछ नहीं लेकिन पानी है यहाँ।
आफ्टर सेंटेंस अरेंजमेंट, सेंटेंस को अरेंजमेंट करने के बाद हमें सेंटेंस मिलता है, यहाँ कुछ नहीं है लेकिन पानी है। तो इसका मतलब क्या होता है? यहाँ पानी ही पानी है। उम्मीद है आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, have a nice day.